फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं आज मैंने बनाया बटर चिकन, बहुत ही टेस्टी बनी थी। मेरे घर गेस्ट आने वाले थे, इसलिए आप देख रहे हैं मैंने ढेर सारा बनाया था बटर चिकन। सब खा के बहुत तारीफ़ कर रहे थे और इसे बनाने में ना बिल्कुल कोई परेशानी नहीं। मैं इसमें, इसके लिए मैंने कोई स्पेशल मसाले रेडी नहीं की, एक बार में सारे मसाले पीस लिए, सारी झंझट ख़त्म। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel priyasyummyfood। तो बटर चिकन बनाने के लिए सबसे पहले सारे चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। इसमें नमक डाल दूँगी, नींबू का रस डाल दूँगी, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी, रेड चिली पाउडर डाल दूँगी, थोड़ी सी हल्दी जाएगी, थोड़ा सा गरम मसाला जाएगा। गरम मसाला की जगह चिकन मसाला भी डाल सकते हो और दही डाल के अच्छे से मैरिनेट करके इसे हाफ एन आवर या वन आवर के लिए रेस्ट करने दें। तो चिकन हमारा मैरिनेट हो गया है, फर्स्ट स्टेज रेडी है, इसे साइड कर दें। अब उसके लिए मसाले रेडी करेंगे।
तो मसाले के लिए ना मैं प्याज, चार से पाँच बड़े प्याज को मैं कट कर ली हूँ, अदरक कट कर ली हूँ, लहसुन को कट ले ली हूँ, थोड़ी सी धनिया पत्ती और हरी मिर्च। चॉपर की सहायता से सभी को चॉप कर लेते हैं। आप चाहो तो काट के भी बारीक यूज़ कर सकते हैं। और अब हमारा एक मसाला रेडी हो गया, अब हम दूसरा मसाला प्रिपेयर करेंगे। और टमाटर का पेस्ट मैं पहले से रेडी करके रखी थी और दूसरा मसाला एक मैं और प्रिपेयर करना है, काजू वाला मसाला। तो टमाटर का पेस्ट अगर आपके पास जार भरा है तो टमाटर, काजू, खरबूजे का बीज, अदरक, लहसुन और धनिया की पत्ती को यहीं पे सारे सूखे मसाले जाएंगे। धनिया, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और जीरा, सारे मसाले डाल के यहीं पे एक पेस्ट भी रेडी कर लेना है।
अब हमारे मसाले रेडी हो गए, हम ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं।
ग्रेवी के लिए मैं कुकर में तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल दी हूँ और हंड्रेड ग्राम्स का बटर है, मैंने थोड़ा सा रखा है, बाद बाकी सारे बटर डाल दिए और कुछ खड़े गरम मसाले, जीरा और हरी मिर्च डाल दूँगी। सबको थोड़ा सा ऐसे पकने दूँगी और साथ में ही जो ऑनियन चॉप की थी ना, साथ में सारे मसाले वो यहीं पर डाल दूँगी और इसे अच्छे से भून लेना है, क्योंकि ये सारे मसाले आज मैंने कच्चे यूज़ किए तो इसे अच्छे से भूनना है। और थोड़ा सा मैं रेड चिली पाउडर डाल दे रही हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है थोड़ा कलर मिर्ची मैंने कम डाला है तो थोड़ा आप मिक्स कर लूँगी। आप चाहो तो थोड़ा कम ज़्यादा मसाला अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद है। और मसाले को ना चार पाँच मिनट अभी भुनने में लगेंगे, तब तक मैं चिकन फ्राई कर लेती हूँ। मैं ऑयल कम ही डाली हूँ और इसी में सारे चिकन को मैं ना फ्राई करना है, फ्राई नहीं, हल्का हल्का सेक के मतलब पकाना है एटी परसेंट यहीं पे। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में मैं चिकन को पलट भी ले रही हूँ और अच्छे से इसका कलर भी आ गया है और मैं चिकन हो गया है, मैं अब इसे निकाल लूँगी और इसी तरह हम सारे चिकन को फ्राई कर लेंगे। और एक बार हम अपने मसालों को चेक कर लेंगे। मसालों को भूनते हुए चार मिनट हो गए हैं। अब जो मैं टमाटर का पेस्ट बनाई थी और जो काजू वाला पेस्ट मैं रेडी की थी ना, वो यहाँ पे डाल दूँगी मसाले में। और मसाले को अभी भी दस मिनट अच्छे से भूनना है क्योंकि सारे मसाले कच्चे हैं और मसाला नहीं भुनेगा तो हमारे बटर चिकन का टेस्ट ख़राब हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और दस मिनट अभी पकने दूँगी। और अब आप देख सकते हैं चिकन भी हमारा फ्राई हो गया और मैं इसे अच्छे से पका ली हूँ। चिकन को ऐसा भूनना है जिससे वो यहीं पे एटी परसेंट कुक हो जाए। और दस मिनट बाद अपने मसाले को मैं चेक करूँगी तो मसाला ऑलमोस्ट हमारा रेडी हो गया। मैं यहाँ पे सारे फ्राई किए हुए चिकन डाल दूँगी, इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। दो से चार मिनट यहाँ पे भी भूनना है।
अब चार मिनट बाद यहाँ मैं डाल दूँगी गर्म पानी। पानी इतना डालिए जिससे हमारा चिकन भी अच्छे से पक जाए और हमारी ग्रेवी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। बटर चिकन की ग्रेवी ना ज़्यादा पतली नहीं होती है। तो मैं इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी भी डाली हूँ क्योंकि मेरे चिकन बहुत ज़्यादा थे। आप जितना चिकन बनाए ना उसके अकॉर्डिंग पानी डालें। बस इस बात को ध्यान रखिएगा कि ग्रेवी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए।
और अब मैं यहाँ दो चम्मच हनी डाल दूँगी, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च डाल दूँगी, सबको मिक्स कर लूँगी, चार मिनट के लिए बंद कर दूँगी ढक्कन। और चार मिनट बाद आप चेक कर सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आया है। इसके ऊपर थोड़ी सी कसूरी मेथी, फ्रेश क्रीम घर वाली मैंने डाली है, इसे गार्निश कर दूँगी। और अब देख सकते हैं ना हमारा बटर चिकन कितना यमी लग रहा है, बिल्कुल ढाबे जैसा लुक एकदम आया ना। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।